नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कण का मुक्त आरेख कैसे बनाया जाता है। इसे हम फ्री बॉडी डायग्राम भी कहते हैं। किसी निकाय के जिस भाग का हमें मुक्त आरेख बनाना होता है, हम उसे निकाय से अलग करके उस पर लगने वाले सभी बलों को स्वतंत्र रूप से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, तो पहला उदाहरण हम लेंगे इस वस्तु का। तो मान लीजिए यहाँ पर जो ये बॉडी है इसका मास यानी द्रव्यमान m है। अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान रखनी है कि जब भी हम फ्री बॉडी डायग्राम पढ़ रहे होते हैं तो हम हमेशा क्या करते हैं, जो सरफेस है इसे क्या लेंगे, घर्षण रहित लेंगे। घर्षण रहित मतलब हम ये मान रहे हैं कि यहाँ पर फ्रिक्शन का कोई रोल नहीं है या फ्रिक्शन जितना कम हो सके उतना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम फ्रिक्शन को कंसिडर नहीं करते हैं। अब हम देखेंगे कि इस बॉडी पर कितने बल लग रहे हैं। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं इस बॉडी पर कितने बल लग रहे हैं? तो सबसे पहला बल जो इस पर लगेगा वो इसके वेट का लगेगा, जो किस दिशा में होगा, इस दिशा में होगा, है ना। अब यहाँ पर इस बॉडी पर और कौन सा बल लग सकता है? तो आपने न्यूटन के तृतीय नियम में सीखा है कि हर क्रिया की एक प्रतिक्रिया होती है जो कि उसके विपरीत दिशा में लगती है। इसीलिए यहाँ पर एक नॉर्मल लगेगा जो इस बॉडी की कैसे लगेगा, वेट की विपरीत दिशा में लगेगा। क्या इतना समझ में आया? तो इसी प्रकार से हम कई उदाहरण लेंगे और इसे और भी अच्छे से समझेंगे। तो मान लीजिए कि हमारे पास दूसरा उदाहरण ये है।
यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर कोई बॉडी रखी गई है जिसका मास m है। अब इस पर क्या कौन कौन से बल लगेंगे? तो पहला बल तो ऑब्वियस सी बात है कि इसका वेट लगेगा जो कि वर्टिकली डाउनवर्ड्स लगेगा, यानी नीचे की तरफ़ ऊर्ध्वाधर और नीचे की दिशा में लगेगा। इसके अलावा जो ये सतह है, और एक और बात, हम जितने भी डायग्राम बनाएँगे फ्री बॉडी डायग्राम, सभी में हम सरफेस को घर्षण रहित लेंगे, ठीक है, फ्रिक्शनलेस। तो अब देखिए यहाँ पर और कौन सा बल इस बॉडी पर लगेगा? तो यहाँ पर जो ये सरफेस है वो भी इस बॉडी पर क्या लगाएगी? ध्यान दीजिएगा, नॉर्मल। नॉर्मल यानी कि इस बॉडी से 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए उस बल की डायरेक्शन होगी, तो वो कैसे जाएगी? वो कुछ इस तरीके से जाएगी। समझ में आया? अब आते हैं अपने अगले उदाहरण पर। मान लीजिए कि हमारे पास दो ब्लॉक हैं, ब्लॉक ए तथा ब्लॉक बी, और वो इस तरीके से रखे गए हैं। हमने अभी कहा था कि किसी निकाय के जिस भाग का हमें मुक्त आरेख बनाना होता है उसे हम क्या करते हैं, उसे अलग करके उस पर लगने वाले सभी बलों को स्वतंत्र रूप से प्रदर्शित करते हैं। तो चलिए पहले हम यहाँ पर बी ब्लॉक को अलग करके देखते हैं कि उस पर कौन-कौन से बल लग रहे हैं। तो मान लीजिए ये रहा ब्लॉक बी, हमने इसे अलग कर दिया। तो सबसे पहले जो इस पर बल लग रहा है वो नीचे की दिशा में इसका भार है, यानी इसका वेट है, जो क्या होगा, एम बी गुणा जी। क्या इतना समझ में आया? अब चूँकि यहाँ पर ब्लॉक बी जो था वो ब्लॉक ए के ऊपर रखा गया था, तो जो ब्लॉक ए है वो ब्लॉक बी पर क्या करेगी, ऊपर की दिशा में एक नॉर्मल लगाएगी इस प्रकार से, जिसे हम कहेंगे एन ए। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि न्यूटन के तृतीय नियम से जो बल होते हैं वो सदैव कैसे होते हैं, वो युगल में होते हैं। तो यहाँ पर ये युगल बन गया जिनकी दिशा कैसी है, एक दूसरे के विपरीत है, ठीक है, और ये परिमाण में बराबर होंगे। इतना समझ में आया? तो यहाँ पर ये तो रही बात ब्लॉक बी की। अब हम क्या करेंगे, अब हम ब्लॉक ए को बनाएँगे और देखते हैं कि उस पर कौन-कौन से बल लग रहे हैं। तो मान लीजिए ये ब्लॉक ए है, ठीक है, तो देखिए ब्लॉक ए पर भी सबसे पहले इसका भार ही लगेगा, ये बहुत ऑब्वियस सी बात है। तो वो क्या हो जाएगा, एम ए गुणा जी। अब चूँकि यहाँ पर ब्लॉक ए किसके ऊपर रखा गया है, इस सरफेस के ऊपर, ये देखिए ये सरफेस के ऊपर ब्लॉक को रखा गया है, तो जो ये सरफेस है वो इस ब्लॉक पर क्या लगाएगी, नॉर्मल लगाएगी, उसे हम कह देते हैं एन ओ, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों बल कैसे हैं, ये युगल में है, यानी कि ये क्या कर रहे हैं, न्यूटन के तृतीय नियम को होल्ड कर रहे हैं, यानी कि मान्य कर रहे हैं। इतना समझ में आया? अब देखिए जब जो ब्लॉक ए है वो बी पर एन ए लगाएगा, तब जो ये ब्लॉक बी है वो भी तो ए पर कुछ बल लगाएगी। अब क्योंकि यहाँ पर आपको दिख रहा है कि बी ब्लॉक ए के ऊपर है तो ऑब्वियस सी बात है कि जो ए है उस पर बी की वजह से कुछ बल लगेगा, तो वो बल कैसा होगा? वो एन ए ही होगा, उसके बराबर तथा विपरीत दिशा में। तो बराबर है इसीलिए एन ए और विपरीत दिशा आपको दिख ही रही है। यहाँ पर दिशा कैसी है? ऊपर को है और यहाँ पर नीचे को है। तो यहाँ पर हमने इस निकाय के अलग-अलग भागों का क्या देख लिया? फ्री बॉडी डायग्राम देख लिया। अब इसी प्रकार से यदि ऐसा होता कि यहाँ पर तीन ब्लॉक होते तब क्या होता? तो चलिए ऐसा केस भी देख लेते हैं। तो मान लीजिए अब हमारे पास ये उदाहरण है, तो हमारे पास क्या है? तीन ब्लॉक हैं, ब्लॉक ए, बी तथा सी। अब इस निकाय का फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के लिए हम इसके सभी भागों को क्या करेंगे? अलग-अलग कर देंगे। तो शुरुआत हम किससे कर सकते हैं? सी से कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि जो सी ब्लॉक है उस पर कौन-कौन से बल कार्यरत हैं। आप भी इसे अपनी कॉपी में मेरे साथ-साथ कर सकते हैं। इनफैक्ट आपको करना ही चाहिए, तभी आपको ये अच्छे से समझ में आएगा और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिजिक्स के लिए आपको फ्री बॉडी डायग्राम बनाना आना ही चाहिए। तो चलिए, अगर आप सी ब्लॉक बनाएँगे तो सबसे पहले आप कौन सा बल उस पर दिखाएँगे? बहुत बार मैंने ये कह दिया है कि सबसे पहले आ जाएगा उसका भार, जो कि है एमसी गुणा जी। ठीक है, क्या इस पर कोई और भी बल लगेगा? तो चूँकि ये बी ब्लॉक के ऊपर है तो बी ब्लॉक भी इस पर क्या लगाएगी? एक बल लगाएगी, जिसे हम कहते हैं नॉर्मल। और वो किस दिशा में होगा? जो भार है यानी वेट है उसके विपरीत दिशा में। तो यहाँ पर सी ब्लॉक पे ये दोनों बल कार्यरत हैं। अब हम बात करेंगे ब्लॉक बी की। तो यदि यहाँ पर ये ब्लॉक बी है तो सबसे पहले इस पर क्या लगेगा? इसका भार, जो कि हो जाएगा एम बी गुणा जी। अब यहाँ पर जो ब्लॉक बी है वो ब्लॉक ए के ऊपर है, तो जो ब्लॉक ए है वो बी पर क्या लगाएगी? नॉर्मल फोर्स लगाएगी। तो मान लेते हैं वो नॉर्मल फोर्स है एन ए। क्या इतना समझ में आया? ठीक है। अब चूँकि ब्लॉक बी ने ब्लॉक सी पर एन बी फोर्स लगाया था, तो सामान्य सी बात है कि अब ये सी, जो सी ब्लॉक है, वो बी ब्लॉक पर विपरीत दिशा में इतना ही क्या लगाएगा? बल लगाएगा कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, इस हिसाब से एन बी आ जाएगा। ये एन बी कहाँ से आया? ये वही बल है जो बी ने लगाया था सी पर, किस दिशा में? ऊपर की दिशा में। तो उसके विपरीत सी भी बी पर विपरीत दिशा में क्या लगाएगी? एन बी लगाएगी। क्या इतना समझ में आया?
यदि हाँ तो अब आप मुझे बना के बताइए कि यहाँ पर जो ए ब्लॉक है उस पर कितने बल कार्यरत हैं। तो ये रहा ब्लॉक ए। तो सबसे पहले इस पर जो बल लगेगा वो इसके भार का ही लगेगा, यानी कि एम ए गुणा जी। अब क्योंकि ये एक सतह पे है, यानी कि ग्राउंड पे है, तो इस पर क्या होगा, ये सतह एक नॉर्मल फोर्स लगाएगी जिसे हम कह देंगे एन ओ। अब चूँकि ब्लॉक ए ने ब्लॉक बी पर एन ए फोर्स लगाया था, तो अब ब्लॉक बी भी ए पर क्या लगाएगी, एन ए फोर्स लगाएगी, परंतु किस दिशा में? जो ए ने बी पर लगाया था उस दिशा के विपरीत। ठीक है, क्या ये समझ में आया? चलिए ठीक है, अब आते हैं अपने अगले उदाहरण पर। तो अब हमें दिया गया है ये, तो यहाँ पर क्या है, इस निकाय में भी दो हमें बॉडी दिख रही हैं, एक है वेज और एक है ब्लॉक। यदि हम पहले इस वेज को देखें और इस पर कितने बल लग रहे हैं ये देखें, तो सबसे पहले इस पर लगेगा इसका ही वेट। क्या इतना समझ में आया? फिर इस पर क्या लगेगा, इस पर लगेगा जो ये ग्राउंड है यानी सरफेस है उससे लगने वाला नॉर्मल, जो कि इसके परपेंडिकुलर होगा और वेट के विपरीत दिशा में होगा। और इस पे क्या लगेगा, जो ये बी है यानी जो ये ब्लॉक है इस पर कुछ बल लगाएगी, तो ये लगाएगी इस पे बल एन बी। क्या इतना समझ में आया? तो ये तो बात हो गई वेज की, ए वेज की। अब आते हैं ब्लॉक बी पर। तो ब्लॉक बी पर सबसे पहले कौन सा बल लगेगा, इसका भार जो कि है एम बी गुणा जी। इतना समझ में आया? अब देखिए, जब ब्लॉक बी ने ए पर बल लगाया एन बी, तो क्या बी पर ए बल नहीं लगाएगा? तो जो वेज ए है वो भी बी पर एक बल लगाएगा जो कि क्या होगा, एन बी के विपरीत दिशा में होगा, एन ए। और ये एन ए किसके बराबर होगा, एन बी के ही बराबर होगा, क्योंकि according to the Newton third law यानी न्यूटन का जो तृतीय नियम है वो क्या कहता है कि जो क्रिया तथा प्रतिक्रिया होती है वो परिमाण में समान तथा दिशा में विपरीत होती है। तो यहाँ पर जो ये एन ए है और एन बी है ये कैसे है, इन दोनों का परिमाण समान ही होगा, परंतु दिशा आप देख सकते हैं कि विपरीत है। क्या इतना समझ में आया? चलिए अब आते हैं अगले उदाहरण पर। तो मान लीजिए इस बार हमें दिया गया है ये निकाय, तो यहाँ पर एक वेज ए है तथा दो ब्लॉक बी तथा सी हैं। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले देख लेते हैं बी ब्लॉक को अलग से बनाकर। तो ये है बी ब्लॉक, तो सबसे पहले इस पर लगेगा एम बी गुणा जी यानी कि इसका भार जो कि नीचे की दिशा में कार्यरत होगा। उसके अलावा इस पर और क्या लगेगा, बताइए। तो देखिए, जो ये वेज है ए, ये जो ब्लॉक बी है उस पर एक बल लगाएगी, कैसे? ब्लॉक बी के लंबवत एन ए। क्या इतना समझ में आया? अब यदि हम बात करें वेज की, तो ये है वेज। तो सबसे पहले इस पर भी लगेगा इसका वेट जो कि है ये। अब क्योंकि ये एक सरफेस पे है, ये देखिए यहाँ पर ये क्या है, ये सरफेस है, है ना। तो जो ये सरफेस होगी वो इस वेज पर क्या लगाएगी, एक नॉर्मल फोर्स यानी कि लंबवत बल लगाएगी जो है एन जीरो। इतना समझ में आ गया। अब जब वेज ए ने ब्लॉक बी पर एन ए फोर्स लगाया था तो सामान्य सी बात है कि जो ब्लॉक बी है ये भी ए वेज पर क्या लगाएगा, ये भी इस पर एक बल लगाएगा। और जो ये एन बी है ये क्या है, ये एन ए के ही समान है परंतु विपरीत दिशा में, ठीक है। अब यदि हम बात करें किसकी, सी की, अभी ये पूरा नहीं हुआ है, ठीक है, ए का डायग्राम पूरा नहीं हुआ। या आप देखें तो जिस तरीके से बी ब्लॉक ने ए पर बल लगाया है उसी प्रकार से जो सी ब्लॉक होगा वो भी ए पर बल लगाएगा। तो मान लीजिए वो बल एन सी है, ठीक है। अब अब हम देख लेते हैं कि सी ब्लॉक पर क्या होगा। तो यहाँ पर भी सबसे पहले कार्यरत होगा इसी का भार जो है एम सी गुणा जी। उसके अलावा क्या होगा, यहाँ पर जो ये वेज ए है वो जो सी ब्लॉक है उस पर एक लंबवत बल लगाएगा जो है एन ए। क्या इतना समझ में आया? अब यहाँ पर भी जो ये एन सी है ये किसके बराबर है, एन ए के बराबर है, परंतु विपरीत दिशा में है। तो क्या आपको ये समझ में आया जो हमने ये देखा? चलिए, यदि हाँ तो अब हम और उदाहरण देखते हैं। तो मान लीजिए इस बार हमें इस प्रकार का निकाय दिया गया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो यहाँ पे ये स्फेयर है इसे अलग कर लेते हैं। तो मान लीजिए हमने इसे अलग कर दिया। तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर जो सतह नीचे है उसी प्रकार से दीवार के तरीके से कुछ दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ना, तो ये भी आपको कंसिडर करना है। तो आपको सिर्फ यहाँ पर स्फेयर ही नहीं बनाना है, उस पर ये भी तो लग रहा है, तो ये बना दिया हमने। तो सबसे पहले इस पर जो बल लगेगा वो इसका भार लगेगा। और बताइए और क्या लगेगा इस पर? तो देखिए जो ये दीवार है वो भी इस स्फेयर पर क्या लगाएगी, एक लंबवत बल लगाएगी, उसे हमने कह दिया है एन ओ। अब जो ये वेज बी है ये भी तो इस स्फेयर पर क्या लगाएगी, बल लगाएगी, वो क्या होगा, एन बी। क्या इतना समझ में आया?
एक और बात जो मैं बताना आपको भूल गई वो ये है कि जब भी हम फ्री बॉडी डायग्राम की बात करते हैं तो जैसे हमने यहाँ पर स्फेयर बनाया है ना, तो आप चाहते तो आप इसे किस तरीके से बना सकते थे। देखिए, आप चाहते तो इसे पूरा स्फेयर ना बना करके इसे एक बिंदु की तरह भी दर्शा सकते हैं तथा बिंदु पर नीचे को एक बल लगेगा जो होगा एम ए गुणा जी, और क्या लगेगा, अब ये जो एन बी है इसे आप इस तरीके से भी दिखा सकते हैं, ठीक है। और जो ये एन ओ है, देखिए दिशा तो बराबर सेम ही है ना, देखिए दिशा में तो कोई परिवर्तन नहीं आया, इनफैक्ट ये थोड़ा सा गलत बन गया है, ये बनेगा इस दिशा में, है ना, दिशा में परिवर्तन नहीं आना चाहिए, आप उसे इस तरीके से भी बना सकते हैं। यानी कि यहाँ पर हमने क्या किया, मैंने इसे इस तरीके से दिखाया, मैं इसे इधर भी दिखा सकती थी, यहाँ पर एन बी और यहाँ पर एन ओ। क्या समझ में आया? तो फ्री बॉडी डायग्राम में आपको ध्यान रखना है कि आपको जरूरी नहीं है कि पूरा फिगर बनाना हो। यहाँ पर मैंने आसानी रहे इसलिए पूरा फिगर समझाया है, परंतु जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आप देखेंगे कि मोस्टली हम बॉडी को एक पॉइंट से ही क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, ना कि उसको पूरा बनाकर। क्या समझ में आ रहा है क्या बोल रही हूँ मैं? ठीक है, तो इससे पहले जितने भी उदाहरण हमने लिए थे उन सभी पर यह बात लागू होती है कि वहां पर आप पूरा जो द्रव्यमान है उसे दिखाने की जगह सिर्फ एक पॉइंट भी बना सकते हैं, चाहे वो कोई ब्लॉक हो, चाहे कोई वेज हो, यहाँ पर स्फेयर हो या कुछ भी हो। ठीक है, अब हम आते हैं बी वेज पर। तो ये है बी वेज, तो क्या आप बता सकते हैं इस पर कौन-कौन से बल लगेंगे? सबसे पहले इस पर लगेगा इसका वेट जो है एम बी गुणा जी। इसके बाद इस पर क्या लगना चाहिए, क्योंकि ये एक सरफेस पर है तो सरफेस इस पर लंबवत बल लगाएगी जिसे हम कह सकते हैं एन ओ। क्या इतना समझ में आया? अब जैसा यहाँ पर क्या हुआ था, इस वेज ने इस स्फेयर यानी इस गोले पर एक लंबवत बल लगाया था, तो उसी के विपरीत अब जो ये गोला ए है ये बी वेज पर क्या लगाएगा, एक लंबवत बल लगाएगा। क्या ये बात समझ में आया? अब यहाँ पर यदि मुझे इस वेज को इस तरीके से दर्शाना हो तो कैसे दर्शाएँगे? देखिए आप यहाँ पर इस तरीके से पॉइंट बनाइए और बताइए, इसे हम अलग कलर से बना लेते हैं, चलिए इससे, ठीक है। तो इसके यहाँ पर जो बल लगेगा वो इसका वेट है यानी एम बी गुणा जी, और जो इस पर नॉर्मल लग रहा है वो है एन ओ। अब जो ये एन ए है वो आप इस तरीके से भी दिखा सकते हैं और चाहें तो इसे कैसे दिखा सकते हैं। अब यहाँ पर जो ये एन ए है उसे आप चाहें तो इस तरीके से दिखा सकते हैं, इस तरीके से ही, वो भी गलत नहीं होगा। या फिर आप यदि चाहें तो इसे इस तरीके से भी दिखा सकते हैं, यानी कि दिशा सेम रहनी चाहिए, ठीक है, दिशा में परिवर्तन ना हो तो आप इसे इस तरीके से भी दिखा सकते हैं।
क्या समझ में आई ये बात? यानी कि जितने भी फ्री बॉडी डायग्राम हैं, उन्हें हम एक पॉइंट से भी प्रदर्शित कर सकते हैं, ठीक है? तो ये और ये ही आगे जाके क्या होगा, ज़्यादा यूज़ किया जाएगा, ना कि ये जो मैं कर रही हूँ, ठीक है? ये आपको मात्र समझाने के लिए है। अब आते हैं अगले उदाहरण पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक वेज ए है, इसके ऊपर एक ब्लॉक बी है तथा यहाँ पर एक पुली भी है और ये एक रस्सी है, ठीक है, जिसके जिसे हमने पुली के ऊपर से लेके गए और उसे जो बी ब्लॉक है उससे क्या कर लिया, जोड़ दिया। तो यहाँ पर यदि मैं सबसे पहले बनाना चाहूँ तो मैं वेज को देख सकती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर वेज पर कौन कौन से बल लग रहे हैं? सबसे पहले इसका भार जो कि है एम ए गुणा जी, उसके बाद चूँकि ये एक सरफेस पर है तो सरफेस का लगेगा क्या, नॉर्मल बल यानी कि नॉर्मल फोर्स। और क्या लगेगा यहाँ पर, यहाँ पर जो ये वेज बी है ये भी तो एक बल लगाएगा, तो वो इस दिशा में लगेगा, ठीक है। और जो ये रस्सी थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं पुली के ऊपर रस्सी है, तो उस पर भी तो कोई तनाव आएगा, तो वो कैसा होगा, वो इस दिशा में होगा। तो यहाँ पर ये टी और टी, तो यहाँ पर ये सेम क्यों हुआ, क्योंकि जो रस्सी है वो एक ही है। तो समझ में आया, यहाँ पर लग जाएगा इस तरफ के लिए टी और यहाँ पर लग जाएगा इस तरफ के लिए, ठीक है। अब अगर हम देखें ब्लॉक बी पर क्या हो रहा है, तो ब्लॉक बी पर भी सबसे पहले इसी का भार लगेगा जो है एम बी गुणा जी, और क्या लगेगा, और यहाँ पर जो ये रस्सी है वो बी से भी तो जुड़ी हुई है, यानी कि बी पर भी वो क्या लगाएगा, तनाव लगाएगा, किस दिशा में, इस दिशा में, और वो क्या होगा, टी के ही बराबर होगा, क्योंकि पूरी रस्सी तो एक ही है ना, ठीक है। अब जो वेज ए है, यदि बी ने ए पर कुछ बल लगाया है तो सामान्य सी बात है, अब तो स्वाभाविक भी हो गई है कि जो ए है वो भी बी पर बल लगाएगा, जो कि इस दिशा में होगा, और उसको हमने क्या नाम दे दिया, एन ए। क्या इतना समझ में आया? और यहाँ पर जो ये एन बी तथा एन ए है, ये परिमाण इन दोनों का समान होगा, दिशा तो इनकी विपरीत है ही। ये कैसे हमें पता चलता है, ये हमें न्यूटन के तृतीय नियम से पता चलता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि अब आप कण का मुक्त आरेख अच्छे से समझ गए हैं कि ये कैसे बनाना है।